नमस्कार दोस्तों, Indian Polity एक ऐसा ऐतिहासिक सब्जेक्ट जो कोई भी UPSC के एग्जाम में आपकी जो सिलेक्शन है उसको मेक और ब्रेक कर सकता है। तो चलिए आज इस वीडियो के माध्यम से आपको CAPF में पॉलिटी का क्या महत्व है उसको बताने के लिए मैं आपको यहां पे बुलाया हूं। बट उससे पहले कि भाई why CAPF exam is a great opportunity, आपको मैं उसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूं। नंबर वन, फैक्ट नंबर वन कि आपको इसमें कंपटीशन कम मिलता है। क्यों? तुम लोग खुद से बताना कि कितने लोगों को एक्चुअली में पता था इस एग्जामिनेशन के बारे में अच्छे से। बहुत कम लोग होते हैं। There is no, there is a craze for IAS examinations, there is a craze for SSC examinations, there is a craze for CDS examination, but CAPF के बारे में बहुत लोग नहीं जानते हैं। तो कंपटीशन कम है, यानी कि आप निकाल सकते हो। नंबर टू, अस्सी हजार से भी ज्यादा you know posts यहां पे खाली पड़ी हुई है। ये सरकार का ऑफिशियल नोटिफिकेशन था। तो आने वाले समय में बहुत सारी वैकेंसीज इसमें आपको देखने को मिलेगा। And number three, last but not the least, कि भाई यहां पे तुमको एक रैंक प्रमोटेड मिलता है, यानी कि द ज्वाइनिंग रैंक ही आपका प्रोबेशन, प्रोबेशन के बाद यहाँ पे थ्री स्टार रैंक ऑफिसर होकर आप ज्वाइन करते हो, जो कि एक gazetted group A class A officer के रॉब पे आप ज्वाइन करते हो। बट अगर आप इंडियन आर्मी, नेवी या एयरफोर्स ज्वाइन करते हो, वहां पे आपको लेफ्टिनेंट का रैंक सबसे पहले मिलता है आर्मी में, जो कि एक टू स्टार ऑफिसर होता है। So if these reasons are not enough, then what is? So let us now start off with polity, the weightage in this examination. ये पेपर वन, पेपर टू दोनों में इंपॉर्टेंट है। पेपर वन की बात करूं तो बारह से पंद्रह क्वेश्चन हर साल यहां पे देखने को मिला है। एंड अगर पेपर टू की बात करूं तो इसमें पॉलिटिकल एसेज, पॉलिटिकल मुद्दों पे आपकी आर्ग्यूमेंट राइटिंग, पॉलिटिकल मुद्दों पे आपकी रिपोर्ट राइटिंग, ये सारी चीजें आपको करनी पड़ती है। डिले ना करते हुए ये है पूरा दो हज़ार बाईस का वेटेज। तो आप देख सकते हो पॉलिटी एज अ सब्जेक्ट कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड पिछले सालों में इससे भी ज्यादा वेटेज हमने देखा। अगर क्वेश्चंस की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन बन जाता है कॉन्स्टिट्यूशन। एंड मैं यहां पे थोड़ सबूत के साथ आया हूं। आप देख सकते हो फेडरलिज्म के बारे में सवाल आया है, लॉ के ऊपर सवाल आया है, कॉन्स्टिट्यूशन, स्टैट्यूट्स, कस्टमरी लॉज। तो काफी इजी सवाल होते हैं दोस्तों ये सारे। बस आपकी यहां पे टेस्टिंग क्या होता है, अगर आप फैक्ट्स रट के जा रहे हो किसी और एग्जाम के तरीके से तो नहीं कर पाओगे। It is purely based on concept.
Second hit area out here is landmark judgments. आपको जजमेंट्स को अच्छे से करना है। केशवानंद भारती केस 1973 में क्या हुआ था, गोलकनाथ केस में क्या हुआ था, मिनर्वा मिल्स केस 80 में क्या हुआ था, एलआईसी इंडिया केस 95 में क्या हुआ था, right. All of these landmark judgments. Shayara Bano case, ठीक है, पता होना चाहिए। मेनका गांधी केस क्यों इंपॉर्टेंट है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। पुत्तस्वामी जजमेंट, क्या इसमें चेंजेस हुई थी, तो वो सारी चीजें आप एक तरीके से देखेंगे। एंड इन्हीं सारी चीजों को हम एक स्पेशल सीरीज के द्वारा कर रहे हैं जो कि हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में निरंतर पोस्ट करते हैं along with daily quiz, live classes की लिंक्स एंड फ्री पीडीएफ्स। सो अगर आप यहाँ पे ये सारी चीजें प्रैक्टिस करते हो कि कॉमन इकोसिस्टम मिलता है, एक भाईचारापंती मिलती है कि भाई फेलो एस्पिरेंट्स किस स्तर पे है, तो दिए, दिए गए लिंक पर क्लिक करिए in the description and join this WhatsApp group as soon as possible. Third hit area out here is judiciary. तो जुडिशियरी के रेस्पेक्ट में आप देख सकते हो डिस्ट्रिक्ट जजेस के ऊपर, and generally questions high courts या फिर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर आती है, बट यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जजेस के रेस्पेक्ट में भी आपको पूछी गई है, यानी कि CAPF के एग्जाम में आपको लोअर जुडिशियरी भी पढ़ के जानी पड़ेगी दोस्तों। फोर्थ, इंडियन लेजिस्लेचर, सबको पता है, parliament, assembly and then panchayats and municipalities, ये तीनों चीजें जो जो करके जाएगा उसका बेनिफिट उसको मिलेगा। आप देख सकते हो इन सवालों के रूप पे जो भी चीजें मैं यहां पे बता रहा हूं, I am substantiating that with proved questions in the very recent years. ये सारे 2022 के पास्ट ईयर क्वेश्चन है दोस्तों। अब देख सकते हो कितने सारे सवाल यहाँ पे पूछी जा रही है। And last but not the least, constitutional bodies and non constitutional bodies को कृपया करके मत छोड़ के जाइए। बहुत लोग इसको सोचते हैं बहुत सारी बॉडीज है सर नहीं हो पाएगा हमसे, but let me tell you it's a very small section. ठीक है, अटॉर्नी जनरल का चैप्टर 2 पेज का है, आप लक्ष्मीकांत उठा के देख लो। एनसीएससी का चैप्टर 3 पेज का है, तो बहुत कम एक तरीके से इन्वेस्टमेंट है एंड रिटर्न बहुत ज्यादा मिलता है आपको। भले एक सवाल आए, दो सवाल आए, बट आपको कम पढ़ के अगर नंबर यहाँ पे मिल रहा है तो it's all the way better. So please do this section out there. अब लेट अस कंसोलिडेट। मैंने क्या क्या बताया आपको कि कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना है, तो कॉन्स्टिट्यूशन की पढ़ाई कहाँ से शुरू होती है दोस्तों? तो यहाँ पे आपको सबसे पहले पढ़ना होगा पार्ट्स एंड शेड्यूल्स के बारे में। ठीक है, कितने पार्ट्स है हमारे संविधान में, कितने शेड्यूल्स है। ओरिजिनली हमारे पास सिर्फ 8 ही शेड्यूल थे ओरिजिनल संविधान में, बट उसको बढ़ा के 12 शेड्यूल आज के संविधान में है। तो 12 शेड्यूल को कैसे याद कर सकते हैं? तो टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, ये एक निमोनिक है जिसके द्वारा आप याद कर सकते हो। टी से टेरिटरी, ई से एमोल्यूमेंट्स, ए से एफर्मेशंस एंड ओट्स, आर से राज्यसभा की सीट्स, एस से शेड्यूल्ड एरियाज, ओ से अदर शेड्यूल्ड एरियाज, एफ से फेडरल स्ट्रक्चर, ओ से आपकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस, एल से आपकी लैंड रिफॉर्म्स, डी से आपकी डिफेक्शन, पी से पंचायत एंड एम से म्यूनिसिपैलिटीज। तो इस तरीके से हर एक टॉपिक को हम लोग पढ़ाते हैं हमारी क्लासेस में शॉर्ट निमोनिक्स के द्वारा और आसान तरीकों से, जैसे आप इस चीज को सुनिश्चित कर सकते हो। पार्ट थ्री पे प्लीज ध्यान देना अच्छे से। Part three, part four, these are to be the prime hit areas. उसके अलावा जुडिशियरी के मामले में मैंने बता दी थी आपको दोस्तों कि हायर के साथ साथ लोअर जुडिशियरी भी आप लोग प्लीज इसमें फोकस करिएगा, सवाल आई है। एंड तीसरा आपके लेजिस्लेचर, तो लेजिस्लेचर में आपको क्या करना है, पार्लियामेंट की क्या-क्या स्ट्रक्चर है, क्या-क्या पार्लियामेंट्री कमिटीज के ऊपर बहुत सारा सवाल आता है, एडहॉक कमेटी क्या होता है, स्टैंडिंग कमेटी क्या होता है, क्या काम होता है, उनके मेंबर्स क्या है, बाईस जो मेंबर्स होते हैं उनमें से कितने मेंबर्स आपकी लोकसभा से है, कितने मेंबर्स राज्यसभा से है, राइट। सो वो सारी चीजें आपको इन डेप्थ में जाना पड़ेगा। And last but not the least, जो कमीशंस एंड आपकी जजमेंट्स, सुप्रीम कोर्ट की लैंडमार्क जजमेंट्स, अयोध्या जजमेंट काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोग एक बार अगर करते हो, and you need not just do it in the MCQ format, you also have to ensure that you are practicing answer writing for it. अब दूसरा सवाल आ जाता है CAPF के जवानों का या फिर आने वाले एस्पायरेंट्स का कि सर हम लोग ये चीज तो एमसीक्यू फॉर्मेट में हम पढ़ते हैं जनरली, अब इसका आंसर कैसे प्रैक्टिस होगा? तो दोस्तों जितनों को नहीं पता मैं बता दूं कि सिक्स पी एम में मैं डेली क्लास लेता हूं आंसर राइटिंग को सुधारने के लिए। एंड आपको बता दूं कि CAPF के जो एस्पायरेंट्स होते हैं they are preparing for one year, ये साल में एक ही बार होता है एग्जाम। तो अगर आप अभी शुरू करने के लिए आ रहे हो then let me tell you, you have no time to waste. आज ही से ज्वाइन करो सिक्स पी एम के क्लास को and make sure that answer writing को आप सुधार ले, क्योंकि जो पेपर वन पेपर टू होता है वो एक ही दिन में होता है। फर्स्ट हाफ में पेपर वन होगा जो कि एमसीक्यू है एंड सेकेंड हाफ में आपकी आंसर राइटिंग वाली पेपर होगी। तो इन दोनों चीजों को डेवलप करने के लिए आपके पास एक नेचुरल टाइम होना चाहिए। And if you want to develop that, let me tell you that join our Parakram batch. ये पराक्रम फ्री बैच है दोस्तों, यहाँ पे कोई भी एक तरीके से आपको फोर्स नहीं कर रहा है एंड आपके लिए हम लोग जितना हो सके फ्री कंटेंट दे रहे हैं, बट ये हमारी एप्लीकेशन पे होगा। You have to download this application from the Play Store and attend कर सकते हो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके। Once you click here you will get something like this. यहाँ पे देख सकते हो सारी फैकल्टीज एंड उनकी टाइमिंग्स यहाँ पे बताई गई है, कौन से टाइम पे हो रहा है। आपको अगर पेपर वन की तैयारी करनी है तो यहाँ से क्लिक करेंगे, पेपर टू तैयारी करनी है यहाँ पे करेंगे, and you will get dedicated videos for that.
जो लक्ष्य है आपको नहीं भूलना है दोस्तों, जो थ्री स्टार है आपको नहीं भूलना है। एंड अगर सही में इसी साल करना चाहते हो तो एक भी दिन वेस्ट किए बिना आ जाओ। इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो जो आपके साथ प्रिपरेशन कर रहा है, क्योंकि एक कॉमन कम्युनिटी, एक कॉमन यू नो दो तीन चार दोस्त अगर मिलके करता है तो उसका भी एक आपको बेनिफिट मिलता है। तो ये चीज करते हैं दोस्तों, चलिए। एंड कोई भी डाउट है इस नंबर पे संपर्क करो। And let me wish you all the best for the CAPF 2023। Polity अगर समझ में नहीं आया, कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में जरूर से डालो। And let me tell you कि अगर आपको एक कॉमन इकोसिस्टम नहीं मिल रहा है, you can join me on my Telegram ID G S by Abhishek sir CDS। इस टेलीग्राम आईडी में दोस्तों आपको वो सारा चीज मिलेगा जो भी एक सफल कैंडिडेट को चाहिए होता है। Search this, join me and let us crack together the CAPF 2023। Thank you, जय हिंद।